सालों पहले 2014 में चीन और पाकिस्तान ने मिलकर भारत के खिलाफ एक प्लान तैयार किया था। प्लान बेहद गहरा था, लेकिन वो प्लान अब फेल हो गया है, दरवाजा बंद हो गया है, दुकान बंद हो गई है। जो दुकान खोलने की कोशिश चीन ने की थी कहां पर? पाकिस्तान के ग्वादर में। यहां पर ग्वादर पोर्ट है। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? हम ऐसा इसीलिए कह रहे हैं कि चीन और पाकिस्तान ने मिलकर एक सीपेक नाम का आपने सुना होगा प्रोजेक्ट बनाया था। सीपेक यानी चीन पाकिस्तान economic corridor. Economic corridor का नाम दिया गया था, लेकिन इसके पीछे साजिश ये थी कि भारत को इंडियन ओशन में, कहां? हिंद महासागर में, ये देखिए, भारत को हिंद महासागर में घेरने की कोशिश थी यहां इस इलाके में। क्यों? क्योंकि इंडियन नेवी इंडियन ओशन की बेताज बादशाह है। यहां पर बादशाहत किसकी चलती है? इंडियन नेवी की। तो चीन को यह था कि चीन चूंकि अपने तेल का सारा कारोबार ईरान से, इराक से, सऊदी अरबिया से करता है, तो चीन को यहां से जाना पड़ता है। यहां से ऐसे तेल लिए, चीन को यहां से तेल लेकर के ऐसे जाना पड़ता है, ऐसे लिए इंडियन ओशन होते हुए, यहां होते हुए यहां जाता है। अब इस पूरे यात्रा में बहुत खर्च है, बहुत पैसा लगता है इस पूरी यात्रा में। और यहां पर आने के बाद भी चीन की अधिकतर आबादी कहां रहती है? या बीजिंग विजिंग सब इस तरफ है, ऐसे ऐसे देखिएगा ये वाला हिस्से में ऐसे, इधर ही पूरी चीन की आबादी है। बाकी का जो चीन ये वाला हिस्सा आपको जो दिख रहा है ये, ये तिब्बत है, और ये आपको जो दिख रहा है ये रेगिस्तान है। तो इधर बहुत आबादी जिनजियांग यहां है। चीन का जो पूरा ऑयल रिजर्व है वो जिनजियांग प्रांत में है। कहां पर? यहां पर। अब यहां से लेकर के जहाज चलेगा, यहां पूरा इंडियन ओशन के चक्कर लगाते हुए यहां आकर के फिर यहां आएगा कंटेनर, और कंटेनर से फिर रिजर्व कहां जाएगा? यहां पहाड़ों के बीच में, कहां? शिनजियांग प्रांत में। इस पूरे प्रोसेस में चीन को बहुत सारे डॉलर खर्च करने पड़ते थे, और चीन को यह डर था कि अगर कभी वॉर के समय भारत और चीन युद्ध होता है तो इंडियन ओशन में भारतीय नेवी चीन के शिप्स का रास्ता रोक देगी, मतलब चीन का तेल ही बंद हो जाएगा। चीन में ऑयल जाना बंद, कहां? इंडियन नेवी ने इंडियन ओशन में रोक दिया। चीन ने दिमाग लगाया, चीन ने क्या कहा कि भाई इंडियन नेवी को कंट्रोल करने के लिए उसने क्या किया, यहां पाकिस्तान में, ध्यान दीजिएगा ये पाकिस्तान, यहां पर एक पोर्ट बनाना शुरू किया। कहां? ग्वादर में। ग्वादर में चीन और पाकिस्तान ने तय किया कि हम और तुम मिलकर के सीपेक प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, और चीन पाकिस्तान, चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर होकर के यहां से सीधे जाएगा कहां? जिनजियांग तक। चीन का प्लान यह था कि वो जो यहां से पूरा घूम करके अपना तेल यहां लेके जाता है, तो यहीं से ईरान से ही लाएगा या सऊदी अरब से या इराक से तेल लाए, यहां ग्वादर के जरिए अपने देश भेज देगा चीन। अब यहां पर समानांतर रूप से चीन रेलवे और रोड दोनों का विकास कर रहा था। यह पूरा रोड बन रहा था यहां से वहां तक।
कि यहां अपना ग्वादर पोर्ट तक जहाज आएंगे, यहां तेल निकाले और जो भी गैस है वो यहां से सीधा शिनजियांग यहां तक आ जाएगा। इसके विकास हो जाने से, मतलब अगर सीपेक कंप्लीट हो जाता है तो सीपेक के कंप्लीट हो जाने से क्या होगा? सीपेक के कंप्लीट हो जाने के बाद ये होगा कि आसानी से चीन का जो भी सामान जाना होगा वो शॉर्ट रूट से, यानी ये लंबा रास्ता अपनाने की कोई जरूरत नहीं है। दूसरा, इंडियन नेवी से घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इंडियन ओशन में खतरा था, तो यहीं से और पैसा भी बचेगा, चीन का डॉलर भी बचेगा। चीन ने पाकिस्तान को लालच ये दिया कि भाई तुम हमको ग्वादर पोर्ट दो, हम तुम्हारे ग्वादर पोर्ट का विकास करते हैं, इसी बहाने तुम्हारे पूरे देश के अलग-अलग प्रांत में रोड भी बन जाएगा, बढ़िया हाईवे एक्सप्रेसवे बन जाएगा। और साथ ही रोड के दोनों ही तरफ इकोनॉमिक कॉरिडोर की बात की गई थी, जहां जहां कोल ब्लॉक्स थे वहां बिजली घर बनाने जाने थे, विंड वो, वो जो आपने देखा होगा पवन चक्की, सोलर प्लांट बनाए जाने थे, ये सब कुछ चीन कर रहा था, सारा इन्वेस्टमेंट चीन का था। और चीन ने कहा कि ये सब हम करेंगे, बस तुम हमको ग्वादर दे दो। लेकिन इस प्लान को अब पति, वो क्या कहते हैं, प्लान पर जो है पाकिस्तान के ही जो अलग-अलग आतंकी संगठन उन्होंने काम खराब कर दिया है चीन और पाकिस्तान का। हम आपको बताते हैं ये कहानी हुई कैसे। अब जब ग्वादर में यहां पर चीन बैठ गया तो भारत के लिए ये समस्या हो गई कि भाई यहां से तो ये पूरे इंडियन ओशन पर इंडियन नेवी की हलचल पर नजर रखेगा चीन। भारत ने चीन को काउंटर करने के लिए ईरान के चाबहार में एक पोर्ट विकसित कर दिया। आपको पता है ईरान और भारत के बीच चाबहार का पोर्ट, यह ग्वादर से महज कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर है, 70 से 80 किलोमीटर की दूरी पर chabahar port है। तो ये चीज अब चीन और पाकिस्तान को परेशान कर रही थी कि भाई भारत भी चाबहार में बैठ गया। हम आपको ये बताते हैं कि चीन अब सीपेक प्रोजेक्ट से पीछे हट गया। लाखों मल्टी बिलियन डॉलर खर्च करने के बाद, पाकिस्तान में खर्च करने के बाद चीन को अब पीछे हटना पड़ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान दुनिया का एक वाहिद ऐसा मुल्क है जो अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरीके से दुनिया के कई देशों को चूना लगा चुका है। चीनियों को यह बात अब समझ आ गई है। अमेरिका को सालों तक चूना लगाने के बाद जब अमेरिका को यह पता लग गया कि ये तो हमको चूना लगा रहे हैं पाकिस्तानी, तो अमेरिका ने डॉलर देना फेंकना बंद कर दिया। पाकिस्तानियों को नया मुल्क उस समय मिल गया चीन। कई लाख डॉलर चीनियों से कर्ज के रूप में लिया जो पाकिस्तान को कभी लौटाना ही नहीं है। पाकिस्तान वो कर्ज कभी चीन को लौटाएगा ही नहीं। चीन को जब तक ये बात समझ आती तब तक तो पाकिस्तान के जो टेररिस्ट अलग-अलग संगठन है उन लोगों ने ही सीपेक के दरवाजे चीन के लिए बंद कर दिए। आपको पता है, हम आपको आगे की स्लाइड्स में दिखाते हैं। यह है पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट। यहीं पर अभी कुछ दिनों पहले हमले हुए थे और हमला किसने किया था? हमला किया था बीएलए ने। जो ग्वादर पोर्ट है वो बलूचिस्तान के इलाके में, वो इस इलाके में बलूचिस्तान में, यहां पर यह है ग्वादर।
बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान में बहुत ज्यादा खनिज संपदा है, लेकिन जो वहां के अहमदिया मुसलमान हैं, जो वहां के बलूच लोग हैं, उनको जो पंजाबी मुस्लिम हैं, जो पंजाबी पाकिस्तानी हैं, वो उनको कुछ मानते ही नहीं है। उनके संसाधनों का उपयोग करते हैं, उनके खनिज संपदा का उपयोग तो करते हैं, लेकिन उनको इज्जत नहीं देते। इस पूरे इलाके का विकास भी नहीं होता है। तो बलूचियों ने वहां तबाह करके रखा हुआ है पाकिस्तानी आर्मी को और पाकिस्तान और सीपेक प्रोजेक्ट को जो ये चल रहा था उसको, कि भाई हम पाकिस्तान का यहां कुछ होने ही नहीं देंगे। वहां पर तो स्वतंत्रता की मुहिम चल रही है। बलूच कह रहे हैं कि हमें अलग कर दो, हमें नहीं रहना पाकिस्तान के साथ, हम पाकिस्तान से अलग रह लेंगे। तो यहां बहुत बड़ा फ्रीडम मूवमेंट चल रहा है जो बीएलए चला रही है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी चला रही है, और बीएलए आर्मी लगातार पाकिस्तान आर्मी पर सीपेक के जो इंजीनियर हैं, जो चीनी इंजीनियर हैं, जो चीन के नागरिक हैं, जो इस सीपेक प्रोजेक्ट के लिए आए हुए हैं कहां, पाकिस्तान में, उन पर लगातार बीएलए अटैक कर रही है। अब यहां से सारे चीनी इंजीनियर, चीनी प्रोजेक्ट्स के जो मैनेजर थे, जो लोग थे, वो यहां से उठ करके जा चुके हैं चीन। चीन ने अपना सारा बोरिया बिस्तर यहां से समेट लिया। अब आपको एक चीज समझना होगा, जो सीपेक का प्रोजेक्ट था, जो रोड प्रोजेक्ट था, वो ये देखिए कैसे रोड आना था। ये पूरा रोड है, ये पूरा रोड है जो आना था कहां से, ग्वादर से सीधे शिनजियांग जाना था। ये ये ग्वादर पोर्ट और इसी का एक हिस्सा कराची पोर्ट पर भी आना था। जो ये पूरा इलाका, ये जो है बलूचिस्तान का, जहां बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी परेशान कर रही है। और ऊपर जब खैबर की तरफ आइएगा, ये इलाका पाकिस्तान का खैबर पख्तूनख्वा जिसको कहते हैं, वो इलाका है। यहां पर टीटीपी, टीटीपी और यहां कौन, बीएलए, टीटीपी तहरीके तालिबान ऑफ पाकिस्तान। इस आतंकी संगठन ने यहां के जो सीपेक के प्रोजेक्ट थे उनको परेशान कर रखा है। यहां चीनी नागरिकों पर हमले करते हैं, चीनी इंजीनियर्स को अगवा कर लेते हैं, मारपीट करते हैं। तो भाई जब चीन यहां प्रोजेक्ट लगाने आया, मल्टी बिलियन डॉलर खर्च करने के बाद भी जब चीनी नागरिकों को सुरक्षा नहीं मिलेगा तो क्या करेंगे? उन्होंने अपनी सरकार से कह दिया, माई बाप हमको छोड़ दो, हमको पाकिस्तान नहीं रहना। वो लोग वापस चले गए। चीन काफी परेशान है कि इतना लाखों करोड़ खर्च करने के बाद, अरबों डॉलर खर्च करने के बाद हमारे प्रोजेक्ट का ये हाल है। और जबकि सीपेक के तहत कहां क्या होना था, ये सारा प्रोजेक्ट है। देखिए, ये देखिएगा, विंड प्रोजेक्ट थे, सोलर प्रोजेक्ट थे, हाइड्रो प्रोजेक्ट थे और कोल प्रोजेक्ट थे, पावर प्रोजेक्ट थे। इसके अलावा हाईवेज जो बनने थे, जो रोड था यहां से वहां तक शिनजियांग तक जाना था, इन सब को पलीता लगा दिया है वहां के आतंकी संगठनों ने। और बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट तो ये कर रही है कि हमको अलग कर दो। तो सीपेक जो है दुनिया का जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट हो सकता था, बड़ी धूमधाम से गाजे बाजे के साथ चीन ने इसको दुनिया में बेचा था कि भाई बीआरआई का इनिशिएटिव है सीपेक, लेकिन ये फेल हो गया है। 2018 के बाद से सीपेक पर कोई काम ही नहीं हुआ है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सपना था जो उसने अपने एक हिस्से को बेचा था और उसको लगा था इसी बहाने उसके देश में कुछ विकास हो जाएगा, लेकिन विकास के नाम पर सारी कहानी ठप हो गई। अब यहां से 2018 के बाद कहानी आगे ही नहीं बढ़ी है। अब सवाल तो यह है कि ग्वादर जैसे पोर्ट पर जो चीनी कब्जे में है, जिसका देख रेख चीनी सेना कर रही है, वहां पर भी बीएलए जो बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट है, वहां लगातार अटैक कर रही है। पाकिस्तान ने अपने ग्वादर का सौदा इसीलिए किया था कि उसको लगा था कि उसकी इकॉनमी बहुत अच्छी हो जाएगी, लेकिन ये पाकिस्तान के अखबार लिख रहे हैं कि सालों बाद भी पाकिस्तान की इकॉनमी भुखमरी के शिकार हो गई है। ये अलग अलग अखबार लिख रहे हैं, China big gamble in Pakistan ten year score card of CPEC. ये जीरो है, दस साल में बिग जीरो मिला, लाखों बिलियन डॉलर के बदले चीन को पाकिस्तानियों ने चीनियों को ऐसा चूना लगाया कि चीनी अब बोरिया बिस्तर समेट के यहां से चले गए हैं। ये China refuses to fund fresh of CPEC के नाम पर पाकिस्तान लगातार चीन से कर्ज लेता रहा, लगातार बोलता रहा भाई साहब ये बिजली घर बनेगा, भाई साहब ये रोड बनेगा, भाई साहब यहां सोलर प्लांट लगवाने के लिए पैसा खत्म हो गया। ये सारी कहानी जो चीन के पास, चीन ये समझ गया सालों बाद, और अब सीपेक के नाम पर चीन ने फंड देने से मना कर दिया, कोई फंड नहीं देता अब वो पाकिस्तान को। तो साथियों, चीन ने दिमाग तो ये लगाया था कि ग्वादर के बदले हिंद महासागर में वो इंडियन ओशन में भारतीय नेवी पर नजर रखेगा, लेकिन भारत ने भी सेम वही चाल चल के चाबहार से उसका ग्वादर वाला मामला जो है फेल कर दिया। फेल ही नहीं कर दिया, ग्वादर ऑपरेशनल नहीं है, ग्वादर से बहुत काम नहीं हो पा रहा है, बल्कि भारत का चाबहार ऑपरेशनल है और यहां से अफगानिस्तान तक भारत सामान भी भेज रहा है और अफगानिस्तान तक जो भी सामान भेजना है भारत को, भारत का चाबहार ऑपरेशनल है, यहां के थ्रू अफगानिस्तान तक हम शिपमेंट्स भेज पा रहे हैं, भारत ये कर पा रहा है, यहां की तैनाती इंडियन नेवी लगातार यहां मुस्तैद है। और ये इंडियन ओशन में जो चैलेंज करने की बात थी ग्वादर के जरिए, ग्वादर से वो फेल होता जा रहा है। और एक और बड़ी बात, पूरा का पूरा सीपेक प्रोजेक्ट समेट करके चीन वापस चला गया, कोई पैसा देने से, फूटी कौड़ी पाकिस्तान को देने से मना कर दिया है। और दूसरी तरफ बलूचिस्तान, बलूचिस्तान में ही ग्वादर आता है, वहां की जो बीएलए फोर्स है, जो वहां की आतंकी संगठन है बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट, उसने मांग कर दी है कि भैया हमारा बलूचिस्तान अलग कर दो। तो, तो पाकिस्तान के फिर से टुकड़े होने की संभावना है और पाकिस्तान बंट सकता है, पाकिस्तान के कई टुकड़े हो सकते हैं। ये नई कहानी है जो पाकिस्तान के साथ होने वाली है।